हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एसी सर्किट में अल्टरनेटिंग सिग्नल के लिए peak value, average value, RMS value, form factor तथा Peak Factor के बारे में देखेंगे। हम देखेंगे कि ये क्या होते हैं, इनके फॉर्मूलेज क्या होते हैं, इनके फॉर्मूले किस तरीके से ड्राइव किए जाते हैं तथा इनका न्यूमेरिकल में किस तरीके से यूज़ किया जाता है। तो चलिए देखते हैं। जैसे अगर हम Peak Value की बात करें तो Peak Value क्या होता है? The maximum magnitude of the instantaneous value is define as the peak value. जैसे हमारे पास यहाँ एक Sinusoidal Wave देख के रखी है, तो Sinusoidal Wave में हमारे पास इसके दो दो हाफ होते हैं, पॉजिटिव हाफ होता है और एक नेगेटिव हाफ होता है। तो इसमें इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होगी ना, इसे हम इसकी Peak Value कहते हैं। करंट के लिए हम इसे I am द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, जबकि वोल्टेज के लिए हम इसे वी एम द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। सेकेंड टर्म है हमारी Average Value. तो जैसे हम Sinusoidal Wave के लिए जब Average Value निकालते हैं तो जैसे कि हमें पता है यहाँ पे हमारे पास इसके दो साइकिल हैं, एक पॉजिटिव साइकिल और एक नेगेटिव साइकिल है। तो जब हम इस पूरे सिग्नल के मतलब इसके पूरे एक कंप्लीट साइकिल का हम जब एवरेज निकालते हैं तो उसका एवरेज हमारा ज़ीरो आता है। तो इसलिए हम जब भी इसका एवरेज निकालते हैं तो हम इसका इसके हाफ साइकिल के लिए एवरेज निकालते हैं। अब जैसे मान के चलिए हमारे पास एक फंक्शन दे के रखा है वाई टी, जिसे कि हमें जिसका हमें एवरेज निकालना है। तो जब भी हम किसी चीज़ का एवरेज निकालते हैं तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है हमारा इंटीग्रेशन ऑफ इसकी जो लिमिट होगी ए से B Y T D T और divided by integration of A B और ये हमारा होता है डी टी। सिंपल ये फॉर्मूला होता है। तो जैसे मान के चले हमारे पास ये सिग्नल दे के रखा है, हम इसके लिए करंट के लिए हम इसकी इक्वेशन निकालेंगे तो इसकी जैसे ये वैल्यू हमारी ज़ीरो और ये पाई है, तो इसके लिए अगर हम इसकी Average Value निकालें तो जैसे हमें पता है Sinusoidal जो वेव होती है हमारी, इसकी करंट की जो इक्वेशन होती है ये होती है I is equal to I M sine omega T. तो इसके लिए अगर हम निकालें I average निकालें तो I average बराबर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन इसकी जो लिमिट है, लिमिट है हमारी ज़ीरो से लेकर पाई तक, हम इस वाले पोर्शन के लिए मतलब ये जो हमारा पॉजिटिव हाफ है इसके लिए हम एवरेज निकालेंगे तो इसकी लिमिट होगी हमारी ज़ीरो से लेकर पाई और पाई आई और d omega T divided by zero to pi और डी ओमेगा टी। अब यहाँ पे हम आई की वैल्यू पुट कर देंगे तो सिंपल हम देखें तो हमारा I average होगा इंटीग्रेशन ज़ीरो टू पाई, आई की वैल्यू है हमारी I M sine omega t d omega t divided by integration of zero to pi d omega t. तो जब हम ऐसे निकालेंगे तो यहाँ पे हमें पता हमारा I am constant है, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा zero pi sine omega t d omega t upon में zero pi d omega t. अब यहाँ पे होगा हमारा I am sine omega t का करेंगे तो सिंपल हमारा आ जाएगा माइनस का कॉस ओमेगा टी, जिसकी लिमिट होगी हमारे हमारी ज़ीरो से पाई। ऐसे ही नीचे हमारा यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन, तो वन का जब हम ओमेगा टी के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो हमारा आएगा यहाँ पे ओमेगा टी, जिसकी लिमिट होगी ज़ीरो से लेकर पाई। अब हम इसमें इसकी लिमिट पुट कर देते हैं, तो लिमिट पुट करेंगे तो हमारा हो जाएगा I M minus cos omega t की जगह हम पुट करेंगे पाई, इसकी जगह पाई पुट करते थे। जब जैसे हमें पता है कि जो जब हम लिमिट पुट करते हैं, जैसे मान के चलिए हमारे पास यहाँ पे देखिए रखा ए, इसकी लिमिट हमें देखिए रखी है एक्स और वाई, तो इसे हम कैसे पुट करेंगे, इसको जब लिमिट पुट करेंगे तो ये ये होगा हमारा y माइनस एक्स, मतलब upper limit minus lower limit होता है, तो यहाँ पे माइनस का साइन है तो यहाँ पे हमारा माइनस आएगा, तो इसका माइनस और माइनस हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास एक माइनस है। तो यहाँ पे हमारा हम पुट करेंगे कॉस ज़ीरो, ऐसे ही हम नीचे लिमिट पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा ऊपर वाली लिमिट, मतलब पाई माइनस में ज़ीरो हो जाएगा। अब जैसे कि हम इसे अगर सही से अरेंज कर ले तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा ये हो सकता है cos zero minus cos pi divide में ये हमारा बचेगा पाई। तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमारा कॉस ज़ीरो बराबर होता है वन, जबकि कॉस पाई बराबर होता है माइनस का वन। तो यहाँ पे हम रख देते हैं इसकी वैल्यू, तो ये बचेगा हमारा I am पाई और ये हो जाएगा वन माइनस माइनस वन, तो ये हो जाएगा हमारा I M pi one plus one. तो यहाँ से जो हमारा आई एवरेज निकलेगा ये निकलेगा हमारा I am by पाई, और वन और वन हमारा हो जाएगा टू, तो I average हमारा निकलेगा two I M by pi.
जिसमें कि जब हम इसे टू और पाई को जब सोल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू हमारी आती है zero point six three seven I M. तो इसका मतलब जो हमारे एक हाफ साइकिल होता है इसके लिए जब हम वैल्यू निकालते हैं तो ये हमारा होता है zero point six three seven I M. ऐसे ही ये हमारे करंट के लिए देखिए रखिए। अब अगर हम इसी में अगर वोल्टेज के लिए अगर Average Value निकालते तो ये हमारा होता है zero point six three seven V M. और अगर हम इसके कंप्लीट साइकिल के लिए अगर इसके कंप्लीट साइकिल के लिए अगर हम इसकी Average Value निकालते तो जो कंप्लीट साइकिल के लिए इसकी Average Value होती है हमारी ज़ीरो। और इसके लिए जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है average of half cycle divided by length of base over half cycle. मतलब सिंपल हमारा ऊपर क्या होगा, जो इसका एरिया है इस वाले का एरिया डिवाइडेड बाय इसकी जो लेंथ होगी। जैसे हम इसकी लेंथ बात करते हैं, इसकी लेंथ हमारी ये हमारी पाई, और अगर हम उसके ऊपर का अगर एरिया निकालेंगे तो इसका एरिया होगा हमारा integration of I M limit zero to pi sine omega t d omega t. RMS value की फुल फॉर्म होता है रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। तो इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमारी इक्वेशन होती है उसका हम स्क्वायर निकालते हैं, फिर उसके बाद हम उसका मीन मतलब एवरेज निकालते हैं, फिर लास्ट में हम उसका रूट करेंगे। जैसे कि हमारे पास करंट की इक्वेशन देखिए रखिए, I is equal to I M sine omega t. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर निकालेंगे। तो जब हम इसका स्क्वायर निकालेंगे तो इसका स्क्वायर बराबर हो जाएगा I am का square sine square omega t. जब हम पूरी इक्वेशन का स्क्वायर निकालेंगे, फिर इसके बाद हम इसका मीन निकालेंगे मतलब एवरेज निकालेंगे। तो इसका जो स्क्वायर निकाला हम इसका फिर क्या करेंगे, हम एवरेज निकालेंगे। तो इसका एवरेज निकाले तो एवरेज का फॉर्मूला हमें पता है कि क्या होता है। एवरेज का फॉर्मूला होगा हमारा लिमिट, इसकी भी लिमिट हमारे ज़ीरो से लेकर पाई है, और I square d omega t divided by zero से लेकर पाई डी ओमेगा टी। तो यहाँ पे अगर हम इक्वेशन पुट करें तो हमारा क्या होगा, ज़ीरो से लेकर pi I M square sine square omega t d omega t divide में हमारा हो जाएगा ज़ीरो से लेकर पाई डी ओमेगा टी। तो I am square हमारे यहाँ कांस्टेंट है, और जैसे कि हमें पता है साइन स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन नहीं होता तो हम इसे चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या होगा कि जो साइन स्क्वायर ओमेगा टी होगा ये हो जाएगा हमारा one minus cos two omega t divided by two. हमें फार्मूला पुट कर देंगे, तो चलिए इसको पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा I am square ये हमारा कांस्टेंट है तो इसको हमने बाहर निकाल लिया। यहाँ पे हम साइन स्क्वायर ओमेगा टी की जगह पुट कर देंगे one minus cos two omega t divided by two d omega t. और जैसे कि हमें पता है, अभी हमने देखा था एवरेज वाले टर्म में जब हम इस वाले पोर्शन को सॉल्व करते हैं तो इसके लिए सिंपल हमारी वैल्यू आएगी पाई। तो यहाँ से अगर हम आगे बढ़े तो हमारा I M square is equal to हो जाएगा इंटीग्रेशन, यहाँ से वन टू भी हमारा कांस्टेंट है तो हम इसको बाहर निकाल लेते तो ये हमारा हो जाएगा टू पाई। अब हम सिंपल इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो यहाँ पे हमें इंटीग्रेशन करना one minus cos two omega t और डी ओमेगा डी टी इसके रिस्पेक्ट में करना है। तो यहाँ से जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा I M square two pi one का जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो ये वन का हमारा हो जाएगा ओमेगा टी, ओमेगा टी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो जब कॉस टू ओमेगा टी का करेंगे तो हमारा हो जाएगा sine two omega t by two आ जाएगा और इसकी लिमिट रहेगी हमारे ज़ीरो से लेकर पाई। अब हम यहाँ से इसकी लिमिट पुट कर देंगे तो जैसे हम इसकी लिमिट पुट करें तो ये हो जाएगा हमारा I M square two pi. यहाँ पे हम सबसे पहले पाई पुट करेंगे तो ओमेगा टी की जगह पाई और ओमेगा टी की जगह हम ज़ीरो पुट करेंगे तो पहले पाई पुट करेंगे तो पाई से पाई रखा, pi minus sine two omega t की जगह हमने पाई रखा और अपॉन में टू माइनस, फिर हम ज़ीरो रखेंगे तो ओमेगा टी की जगह ज़ीरो रखा minus sine two zero by two हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए तो यहाँ से हो गया हमारा I M square by two pi. अब पाई हमारा, जैसे आप sine two pi, two pi की बात करें तो इसके लिए वैल्यू होगी हमारी sine two pi is equal to zero होता है तो ये वाला फंक्शन हमारा ज़ीरो हो जाएगा। ऐसे ही माइनस ज़ीरो, और अगर साइन ज़ीरो की टू का मल्टीप्लाई ज़ीरो होगा तो ये भी ज़ीरो हो जाएगा और साइन ज़ीरो हमारा ज़ीरो होता है। तो यहाँ से हमारा जो वैल्यू आएगी होगी I M square two pi, और यहाँ से हमारा पाई आएगा, पाई से पाई कैंसिल आउट। तो यहाँ से जो हमारा आई स्क्वायर का की जो Average Value आएगी ये आएगी हमारी I M square by two, ये Average Value आई है। अभी हमें क्या करना है, जैसे कि हमें पता है सबसे पहले हम हमने क्या किया, स्क्वायर किया, फिर मीन निकाला, फिर मीन का हमें क्या करना है, रूट निकालना है। तो हम इसका रूट निकाल लेते हैं। तो जो आई स्क्वायर आई स्क्वायर इसका अगर हम जब रूट निकालेंगे तो इसे हम क्या कहेंगे, I R M S. I R I R M S क्या होगा, ये होगा हमारा जो करंट इसकी इक्वेशन का स्क्वायर और का यू का एवरेज का रूट। तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देते हैं। आई स्क्वायर की एवरेज की वैल्यू हमारी क्या है, ये है हमारी I am के स्क्वायर बाय टू। तो यहाँ यहाँ से हमारा I am बाहर आ जाएगा और यहाँ से हमारा बचेगा टू। तो जो हमारा I RMS होता है, I RMS बराबर हमारा क्या होगा, ये होगा हमारा I M by root two. ये हमारी करंट के लिए इक्वेशन देखिए रखी है। इसी तरीके से अगर हम वोल्टेज की बात करें तो हमारा वी RMS क्या होगा, वी RMS बराबर होगा V M by root two. अब नेक्स्ट है हमारा Form Factor तथा Peak Factor. तो जैसे Form Factor की बात करें तो Form Factor क्या होता है, ये रेशियो होता है इफेक्टिव वैल्यू तथा Average Value का। मतलब जो हमारी RMS Value आई है और Average Value का जब हम रेशियो निकालेंगे तो उसे हम Form Factor कहते हैं, जिसे कि हम के एफ द्वारा डिनोटेड करते हैं। तो ये सिंपल हमने यहाँ पे जो ई है ये वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पे के एफ is equal to हो जाएगा E R M S divided by E average. E R M S की वैल्यू होती है हमारी ई मैक्सिमम वोल्टेज के लिए E maximum divided by root two, और ऐसे हमारे एवरेज होगा two E max divided by pi. जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो जो हमारा Form Factor होता है इसकी वैल्यू हमारी निकलती है वन पॉइंट वन वन। ऐसे ही जब हम Peak Factor की बात करते हैं तो Peak Factor क्या होता है, ये रेशियो होता है मैक्सिमम वैल्यू, जो हमारे जो सिग्नल है उसकी जो मैक्सिमम, जैसे करंट या फिर वोल्टेज की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी उसका रेशियो होगा हमारा उसकी RMS Value के साथ, तो उसे हम Peak Factor कहते हैं। इसे हम के पी द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। Peak Factor बराबर होता है E max divided by E R M S, E max. यहाँ पे जैसे कि हमने ई मैक्स और ई RMS की वैल्यू रखे तो E R M A E maximum divided by root two होगा, और जब इसे हम सॉल्व करेंगे आपस में तो इसकी वैल्यू हमारी निकल के आएगी वन पॉइंट फोर वन फोर। तो जैसे कि हमें यहाँ पे एक क्वेश्चन देके रखा है, इन्होंने कहा है कि the AC supply at a home is two two thirty volt fifty hertz, find maximum maximum average and RMS value of voltage. तो जो हमारे घर पे जो वोल्टेज आता है उसके लिए ये क्वेश्चन देके रखा है। तो जैसे हमें पता है कि हमारे घर पे जो वोल्टेज आता है वो हमारा two two twenty two two fifty तक आता है। यहाँ पे हमें टू थर्टी दे के रखा है। तो एक चीज़ याद रखिएगा कि हमारे घर पे जो वोल्टेज आता है, जो वोल्टेज की वैल्यू होती है वो उसकी मैक्सिमम वैल्यू नहीं होती है, वो एक्चुअली उसकी RMS Value होती है। तो यहाँ पे हमें फाइंड क्या क्या करना है, यहाँ पे हमें मैक्सिमम फाइंड आउट करना है, मतलब Peak Value फाइंड करनी है, Average Value फाइंड करनी है और RMS Value फाइंड करनी है। तो यहाँ पे जो टू थर्टी वोल्ट दे के रखा है इसकी RMS Value है, तो ये तो हमें यही क्वेश्चन से ही मिल गई, ये हमारी हो गई टू थर्टी वोल्ट। इसके बाद अगर हम इसकी मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करें तो जो हमारा वी RMS क्या होता है, वी RMS बराबर होता है हमारा वी मैक्स अपॉन में रूट टू। तो यहाँ से अगर हम रखें, यहाँ से अगर हमें V V max find out करें तो वी मैक्स हमारा क्या हो जाएगा, V R M S multiply root two. V R M S हमें दे के रखा है two thirty multiply root two. जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आएगा three twenty five point two seven volt. तो ये हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू मिल गई, मतलब वी मैक्स या वी पीक हमें मिल गया three two five point two seven volt. हमें हमने ये फाइंड आउट कर लिया, ये क्वेश्चन हमें दे के रखा था। अब हमें एवरेज निकालना है। तो जैसे कि हमें पता है कि वी एवरेज हमारा क्या होगा, ये होता हमारा two by pi V max, जहाँ पे वी जहाँ पे two by pi is equal to हमारा होता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री सेवन और वी मैक्स की वैल्यू कितनी है, वी वी मैक्स की वैल्यू हमारी three two five point two seven. इनको जब वापस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आएगा two zero seven point two volt, जो कि हमारा क्या होगा, वी एवरेज। तो ये नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में इन्होंने हमें एक इक्वेशन दे के रखी है और इसमें हमें क्या करना है, यहाँ पे इसकी पीक और मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है, फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करनी है, RMS value, Average Value और Form Factor फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो ये इक्वेशन है इसको हम इसकी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है उससे हम लोग कंपेयर कर लेते हैं। तो स्टैंडर्ड इक्वेशन करंट के लिए हमारी क्या होगी, ये होगी हमारी I max sine omega T. इसका मतलब ये कि ये हमें I max दे के रखा है, I max या फिर हम इसे पिक कह सकते हैं, Peak Value ये हमें ये दे के रखा है। इसके अलावा यहाँ पे हमें ये पहली चीज़ हमने फाइंड आउट कर ली। इसके अलावा हमें क्या दे के रखा है, इसके अलावा हमें ओमेगा दे के रखा है, ओमेगा इज इक्वल टू दे के रखा है सिक्स ट्वेंटी एट। अब ओमेगा की बात करें तो ओमेगा हमारा क्या होता है, ओमेगा इज इक्वल टू होता है हमारा टू पाई एफ। तो यहाँ से अगर हम फ्रिक्वेंसी की बात करें तो फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा, omega by two pi. Omega की वैल्यू हमारी six two eight six two eight divided by two pi, six two eight. यहाँ पे जब हम इसकी वैल्यू पुट करके जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारा लग हंड्रेड हर्ट्स। ऐसे ही तीसरी चीज़ अगर हम बात करें तो तीसरा हमें क्या फाइंड आउट करना है, तीसरा हमें RMS value फाइंड करना है। तो हमारा I RMS का बराबर क्या होता है, ये होता है हमारा I max divided by root two. I max हमारा कितना है, I max है हमारा forty two point four two divided by root two. तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यह आएगा हमारा थर्टी एम्पियर। ऐसे ही फोर्थ वाला हमें फाइंड आउट करना है ई एवरेज, जो कि हमारा होता है two I max divided by pi, मतलब यहाँ पे हमारी ये वैल्यू निकलती है zero point six three seven, इन दोनों का रेशो, और आई मैक्स हमारा forty two point four two, तो हमारा आई एवरेज बराबर आएगा ट्वेंटी सेवन एम्पियर। और हमारा लास्ट है फाइव Form Factor, जिसे हम के एफ द्वारा रिप्रेजेंट करते थे, ये हमारा होता है I R M S divided by I average. तो यहाँ पे ये हमारा RMS आया और एवरेज आया हमारा ट्वेंटी सेवन, जो कि सॉल्व करने पे आएगा हमारा one point one one. Thank you so much.